नमस्कार साथियों, बीबीटी चैनल में आपका स्वागत है। साथियों, आज एक घटना आपको सुनाना चाहते हैं। उत्तर प्रदेश से Alahabad से है। वहाँ पे उपचुनाव हो रहा था। कभी amitabh bachchan वहाँ से सांसद थे, उन्होंने इस्तीफा दे दिया, वहाँ उपचुनाव हो रहा था। और उस समय वीपी सिंह जी कांग्रेस से बगावत करके अपना चारों तरफ अपनी ताकत बढ़ा रहे थे और उस उपचुनाव में वीपी सिंह संयुक्त उम्मीदवार हो गए विपक्ष के। अब इस चुनाव में बहुजन समाज पार्टी उस समय संघर्ष कर रही थी, तो उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय kanshi ram ji, इन्होंने भी मन बनाया कि इसमें हमें चुनाव मैदान में रहना है। तो लोगों को बहुत अच्छा नहीं लगा कि कांग्रेस को हराने के लिए वीपी सिंह आ रहे हैं चुनाव मैदान में, तो kanshi ram ji को इनका समर्थन देना चाहिए। लेकिन उस समय उन्होंने कहा, माननीय kanshi ram ji ने, कि वीपी सिंह की नीयत ठीक नहीं है, वीपी सिंह को लड़ाने वालों की नीयत ठीक नहीं है, इसलिए इस चुनाव में मुझे लड़ना, मेरी उपस्थिति आवश्यक है और मुझे जनता और देश को बताना चाहिए। तो एक घटना का हम जिक्र करना चाहते हैं। उस समय बहुत तेज़ी से जनमत और माहौल वीपी सिंह के साथ चला गया और Alahabad के चप्पे चप्पे पर एक नारा लिखा गया, बैनर पोस्टरों में लिखा गया कि राजा नहीं फकीर है, भारत की तकदीर है। और लोग कहते थे कि ये राजा नहीं फकीर है, भारत की तकदीर है, इसको जिताओ। तो माननीय kanshi ram ji उस समय हम लोग भी साथ उनके कई मीटिंगों में रहे, इसका जवाब देते थे। क्या अद्भुत जवाब उन्होंने दिया, क्या अद्भुत सोच थी मानवर कांशी राम, ऐसे महान मानव जिनकी आज ज़रूरत है, जल्दी हमारे बीच से चले गए। इसका उन्होंने जवाब दिया कि राजा नहीं फकीर है, भारत की तकदीर है। तो मानवर kanshi ram ji अपने भाषण में कहा करते थे कि इतनी गरीबी, लाचारी, बेबसी हिंदुस्तान के आम नागरिकों में है, वो एक फ़कीर की तरह है। करोड़ों फ़कीरों की लाइन पहले से लगी हुई है और अच्छा खासा अच्छा भला राजा, आठ हज़ार एकड़ ज़मीन का मालिक राजा, वो भी कहता है कि मैं फ़कीर हूँ, हाथ में कटोरा लेके यहाँ चला आता है, लेकिन यहाँ भी बेईमानी करता है कि करोड़ों फ़कीरों की लाइन में सबसे पीछे नहीं खड़ा होता, वो सीधे आगे खड़ा हो जाता है, यहाँ भी बेईमानी करता है। और कटोरे में मांगता क्या है? कटोरे में मांग रहा है भारत की तकदीर है, मतलब प्रधानमंत्री की कुर्सी हमको दे दो।
आपको पता है साथियों, मानवर कांशी राम साहब की बात शत प्रतिशत सत्य हुई। विपक्ष ने सबने मिलकर वह चुनाव वीपी सिंह को जिताया और बाद में वो इस हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री हो गए। लेकिन हुआ क्या, जब मंडल कमीशन की रिपोर्ट लागू करनी हुई तो बैलगाड़ी के पीछे बैल उन्होंने बांध दिया, यानी संसद में पास किए बिना उन्होंने आरक्षण लागू किया और कोर्ट में जाके अटक गया। तो इसलिए मानव kanshi ram ji दूर तक की सोचते थे, प्रासंगिक आज भी हैं, तो वो बात को समझ लेते थे। वो कहते थे आज उनकी बातों को न तो बहुजन समाज पार्टी मान रही है, न उनके अनुयायी मान रहे हैं। सारे लोग अपने हित साधन में लगे हुए हैं। और एक बार अगर मानवर कांशी राम साहब की बात मान ली जाए और इस देश का बहुजन बहुसंख्यक समाज यदि खड़ा हो जाए तो इस देश में एक नई सरकार बन जाए, नई दिशा बन जाए। दूसरे के दरवाजे पर ये जो बहुजन समाज से ताल्लुक़ रखती है पचासी परसेंट इस देश की जनता, वो गुलाम लाचार न रह जाए। बस साथियों, एक उत्साह आया था मानवर कांशी राम साहब के विचारों पे याद आ गई थी, तो वो आपके सामने हमने प्रस्तुत किया है। अगर ये विचार अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, मेरा मनोबल बढ़ेगा। और अगर मानवर कांशी राम साहब के प्रति और भी चीज़ें आप जानना चाहते हैं तो कमेंट करके हमें बताइएगा। हम उनके साथ रहे हैं, उनके साथ काम किए हैं, बहुत सी बातें हम आपको जो सार्वजनिक नहीं हम आपको बताएंगे। और हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। Thank you, thank you very much.